नमस्कार स्वागत आपका सी न्यूस भारत में और मैं हूँ आपके साथ जोती श्रवास्तर महाराश्ट्र चुनाव होने में महज कुछी दिनों का समय बचा है चुनाव में जीत सुनिश्चत करने के लिए सभी दलों ने अपनी पूरी ताका जोग दी है यहाँ पर बीज़पी शिफसेना एंसीपी वाला गडबंदन महायूती और कॉंग्रिस एंसीपी शिफसेना वाला एमवे गडबंदन प्रमुक रूप से चुनावी मैदान में है बीज़पी के ओर से पीम नरेंद्र मोदी, ग्रह मंत्री अमित्षा, केंद्रे मंत्री राजनाथ सिंग, शिवराज सिंग चोहान जैसे कई दिगज लोगों की बीच पहुंचे बीज़पी शासित राज्यों से मुख्यमंत्री जैसे योगी आदितिनाथ, मोहन ग्यादव, हिमंता, विश्वास, सर्मा, आदीप्रमुक रूप से राज्य में प्रचार कर रहे हैं और जनता को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं वही बीज़पी ने इस बार मुखर होकर धरम का मुद्दा उठाया है, जहां महायूती बीज़पी के साथ बटेंगे तो कटेंगे का एजंडा जनता तक पहुंचाने में लगी है तो वही कॉंग्रिस के साथ एमबीए अपने पुराने फॉर्मूला में काम कर रहा है और राहुल का सन्विधान बाले मुद्दे से जनता को एक बार फिर बरगलाने की कोशिश में लगा है देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट जैसे जैसे चुनाव की तारीक नस्दीक आ रही है वैसे वैसे राजनीतिक दल अपनी रणनीतिक धार को तेज करने में लगे है वही बीजपी ने इस बार एमबीए के प्रमुग घटक शिवसेना को जादा निश्वाने पर लिया है बीजपी का मानना है कि वो अगर हिंदू वोट एक जूट कर लेती है तो उसकी जीत पकी है दरसल ऐसा इसलिए क्योंकि बीजपी ने पिछले कुछ चुनावों में ये देख लिया है कि मुसलिम वोट बीजपी के खाते में ना के बराबर ही आता है ऐसे में पार्टी खुल कर हिंदोत वाला कार्ट खेल रही है इसी के चलते आपने योगी आदित्तिनात को रैली के दौरान बटेंगे तो कटेंगे का नारा देते वे देखा होगा वो जहां भी चुनावी रैली कर रहे हैं इसी नारे को दोहरा रहे है आपको बता दे कि राजे में 11.24 करोड की कुल आबादी में 11.56 प्रतिशत मुस्लिम आबादी है आकड़े बताते हैं कि राजे की कुल 288 सीटों में से 38 सीटों पर मुस्लिम वोटर्स का सीधा असर है इन सीटों पर मुस्लिम आबादी 20 फीसुदी से जादा है राजी की नौ सीटे ऐसी है जहां पर 40 फीसिदी से जड़ा मुसलिम वोटर्स है माले गाउ में 78.4 फीसिदी मुसलिम आवादी है मुंबा देवी में 50.9 फीसिदी विवंडी वेस्ट में 49.5 फीसिदी अमरावती में 46.5 फीसिदी कोला वेस्ट में 41.6% मुसलिम आवादी है ऐसे में अबस्तिती साफ हो गई है कि राज्य की मुसलिम आवादी कितनी है और बीजबी कितनी सीटों पर पकड़ रखती है ऐसे में बीजबी का हिंदूत पर कार्ट खेलने का मकसद साफ समझाता है उधर M.B.A के लिए अब चुनाव से ठीक पहले All India Ulema Board की मांग कहीं मुसीबत ना बन जाए दरिसल All India Ulema Board ने महाविकास घाडी को समर्थन देने के लिए मुसलिमों को 10% आरक्षन, राष्टिय स्वेम सिवक संग पर प्रतिबन समेथ 17 मांगे रखती है महाराष्ट के बारे में पहले से ही कहा जाता है कि वहाँ पर हिंदूत्व कार्ट चलता रहा है शिवसेना को अस्थापित करने वाले बाला सहब ठाकर ने राज्य में पहले से ही खुल कर हिंदूत्व कार्ट के प्रयोग की शुरुवात कर दी थी अब शिफसेना UBT कॉंग्रेस के साथ है उसके लिए बीजेपी के हिंदुत्व और सावरकर को लेकर किये गए हमले को लेकर जवाब देना मुश्किल होगा बीजेपी प्रचार के बचेवे दिनों में इस मुद्धे को और गर्माने के मूड में हैं अब इसका कितना फायदा उसे मिलता है ये देखने वाली बात होगी फिल्हाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए सी न्यूस भारत